हेलो फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मैं Dr Sushila Saini एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूँ। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं प्रेगनेंसी में हीमोग्लोबिन के लेवल के बारे में। हीमोग्लोबिन यानी कि खून की मात्रा को दिखाने वाला एलिमेंट। हीमोग्लोबिन एक ऐसा एलिमेंट है, केमिकल है जो ब्लड के अंदर होता है और जो ब्लड की मात्रा को बताता है। अब जनरली जब भी हीमोग्लोबिन का लेवल कम हो जाता है तो हम उसे एनीमिया कहते हैं। एनीमिया की तीन कैटेगरी हो सकती है, माइल्ड, मॉडरेट एंड सीवियर। अब नॉर्मल लेवल कहाँ होता है और एबनॉर्मल कौन सा होता है और ये प्रेगनेंसी में इतना इम्पॉर्टेंट क्यों है और ये कम क्यों हो जाता है और उसको बढ़ाया कैसे जा सकता है, इस पूरे वीडियो में हम आपसे ये सारे पॉइंट्स डिस्कस करने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं कि आखिर एनीमिया क्या होता है और हीमोग्लोबिन का कम होना क्या होता है। जनरली जो भी हमारा ब्लड होता है, खून होता है, उसके अंदर जो लाल रंग होता है वो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। ये केमिकल होता है जो हीम और ग्लोबिन से बनता है। हीम इसको लाल कलर देता है और आयरन से इसका निर्माण होता है। इसीलिए जब भी आपके शरीर में खून की कमी होती है तो आपको ये कहा जाता है कि आयरन की गोलियाँ लीजिए, आयरन के इंजेक्शन लगवा लीजिए ताकि आपके शरीर में खून की मात्रा बढ़ सके। अब दूसरा सवाल आता है कि आखिर नॉर्मल लेवल कितना होता है। तो जो नॉर्मल लेवल होता है तो हीमोग्लोबिन का जो सीबीसी टेस्ट होता है उसके अंदर हीमोग्लोबिन का लेवल भी आता है और हीमोग्लोबिन नॉर्मल 10 से 12 माना जाता है, यानी कि 12 के ऊपर है आपका हीमोग्लोबिन का लेवल तो ठीक है, लेकिन अगर 12 से कम है और 10 के ऊपर है, यानी 10 और 12 के बीच में है, तो इसे माइल्ड एनीमिया कहा जाता है, यानी कि खून आपका थोड़ा कम है, बहुत ज़्यादा कम नहीं है, तो बहुत ज़्यादा चिंता की बात नहीं है, लेकिन फिर भी कम है। 10 और 8 के बीच में अगर है तो ये मॉडरेट है, और 8 के नीचे है और या 7 के नीचे चला जाता है तो इसे हम सिवियर एनीमिया कहा जाता है। और जब आपका हीमोग्लोबिन का लेवल 7 के नीचे चला गया और आपको सांस की तकलीफ़ हो रही है, आपको चलने फिरने में परेशानी आ रही है, आप प्रेग्नेंट भी हैं, तो कई बार डॉक्टर आपको ब्लड लगाने की सलाह भी दे देते हैं ताकि आपकी रिकवरी फास्ट हो। क्योंकि जब भी आप खाना पीना बढ़ाती हैं, आयरन की गोली, इंजेक्शन या कोई दवाई लेती हैं, तो जो हीमोग्लोबिन का निर्माण होता है, जो सिंथेसिस होता है, उसको करीब करीब 1 से 1.5 महीना लग जाता है। इसलिए जब भी आप गोलियों से खून बढ़ाने की कोशिश करेंगे तो उसमें टाइम लगेगा ही लगेगा। लेकिन अगर आपको सांस की तकलीफ़ है, बहुत ज़्यादा परेशानी आ रही है, खून का लेवल काफ़ी नीचे आ गया है, तो ब्लड ट्रांसफ्यूज़न यानी खून चढ़ाना भी एक ऑप्शन होता है जिससे कि फटाफट रिकवरी होती है। अब प्रेगनेंसी में ये इतना इम्पॉर्टेंट क्यों है? प्रेगनेंसी में आपके शरीर में एक बच्चा पल रहा होता है और अगर आपके शरीर में ही खून की कमी है तो ऑटोमेटिकली बच्चे को भी खून की कमी हो जाएगी। क्यों? क्योंकि बच्चा तो आप ही से लेता है, जो आपके शरीर में आपके खून में जितना लेवल होगा उसी में से फिर आगे बच्चे को ट्रांसफ़र होता है। तो आपके खून में ही अगर किसी चीज़ की कमी है तो बच्चे को ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगी क्योंकि आपके पास वो चीज़ है ही नहीं। इसीलिए प्रेगनेंसी के अंदर आयरन और कैल्शियम का सप्लीमेंट दिया जाता है। क्यों? क्योंकि ये वो दो इम्पॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं जो बच्चे के बनावट में या निर्माण में सहायता देते हैं। क्योंकि एक तो बॉडी बननी चाहिए और एक उसमें ब्लड बनना चाहिए। ब्लड बनने के लिए हीमोग्लोबिन सबसे इंपॉर्टेंट है और हीमोग्लोबिन को बनाने के लिए आयरन सबसे इंपॉर्टेंट है। दूसरा, बॉडी बनती है, इसमें मसल्स बनती है, बोन्स बनती है, यानी हड्डियाँ बनती है, मांसपेशियाँ बनती है, उनके लिए कैल्शियम की रिक्वायरमेंट काफ़ी ज़्यादा होती है और नॉर्मल तौर पर एक माँ अपने खाने पीने से कैल्शियम और आयरन की डिमांड पूरी नहीं कर पाती, इसीलिए उन्हें सप्लीमेंट के तौर पर आयरन और कैल्शियम दिया जाता है। यदि आपके शरीर में कैल्शियम की कमी है तो बच्चे को भी कैल्शियम की कमी होगी, आपके शरीर में आयरन की कमी है तो बच्चे को भी कमी होगी। और जब भी माँ एनेमिक होती है तो बच्चे की ग्रोथ कम हो जाती है, बच्चे का वज़न कम हो जाता है, बच्चे की प्रीमेच्योर डेथ हो सकती है पेट के अंदर, बच्चा कमज़ोर होने के साथ साथ जल्दी डिलीवर हो सकता है, जो बाहर जब भी आएगा तो उसमें खून की कमी के कारण बच्चे को इन्फेक्शन हो सकता है और बच्चे की प्रेगने जिसे बोलते हैं ना एनआईसीयू के अंदर भी डेथ हो सकती है। तो यानी कि इतने सारे कॉन्सिक्वेंसेस से बचने के लिए अपने हम मदर को पहले ही आयरन सप्लीमेंट्स देते हैं और खून का लेवल एटलीस्ट 10 के ऊपर बना के रखते हैं ताकि बच्चे और माँ के अंदर खून की कमी ना हो, एक स्वस्थ जच्चा एक स्वस्थ बच्चे को जन्म दे सके। अब एक और समस्या होती है, जब भी प्रेगनेंसी होती है तो डिलीवरी होती है और डिलीवरी जब भी होती है तो अमूमन 500 से 500 ml से 1 लीटर ब्लड का लॉस होता है। अब यदि आपका ऑलरेडी हीमोग्लोबिन कम है, खून का लेवल कम है, यानी कि 8 ग्राम 9 ग्राम ही है, और अगर उसमें 500 ml या 1000 ml ब्लड का लॉस हो गया तो बहुत ज़्यादा आप में खून की कमी हो जाएगी और पीपीएच की संभावनाएं भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती हैं जब भी आपकी एनीमिक मदर डिलीवर करती है। तो इसलिए खून का लेवल ज़्यादा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि डिलीवरी के टाइम पर जो ब्लड लॉस हो रहा है उसको बचाया जा सके, पीपीएच की संभावनाओं को कम किया जाए और जच्चा और बच्चा की डेथ को रोका जा सके। अब आपको ये समझ में आ गया कि मदर के अंदर हीमोग्लोबिन का लेवल अच्छा होना इतना ज़रूरी क्यों है, ताकि स्वस्थ बच्चा पैदा हो सके और माँ का स्वास्थ्य भी ठीक रह सके।